खट्टा खाने वाली चुडैल राद को अचानक रादिका मौसी को किचन से कुछ गिरनी की आवाज आई उन्होंने बहा निकल के देखा तो किचन में उन्हें कुछ सफीक पाड़ी में दिखा वो चीख पड़ी रादिका मौसी को चीखते सुनकर श्रवन बहार आता है भागते हुए अरे मां क्या हुआ क्या देख लिया दादी मां आगई क्या सपने में अरे बेटा रसोडे में देख तो कौन है श्रवन रसोडे में ज्ञाक कर देखता है और उसे कोई नहीं दिखता अंदर अब रसोडे में तो कोई नहीं है मा कोई सपेज साडी में नहीं है क्या नहीं मा कोई भे नहीं है चिल्लम चिली के आवाज सुनकर काजल भी वहाँ आ जाती है अब क्या हो गया माजी अरे पेटा रसोडे में एक चुरेल थी सपेज साडी में अरे, क्या कर रही थी वो अंदर अरे, बता रहा नहीं, कला रही ये न तो पूश रूँगी चरेल जी, आपका क्या प्लान है मा जी, रात बहुत हो गई है, आपने कोई बुरा सपना देखा होगा, चलिए सो जाईए राधी का मौसी सोने तो चली जाती है, पर उनको रात बर नींद ही नहीं आती वो कुछ भी उलजलूल बाते सोचने लगती है कहीं चुडैल की वज़े से तो घर में टेंशन नहीं हो रहा कहीं उसी की वज़े से तो वो दादी नहीं बन पा रही सुबर जब राधिका मौसी रसोडे में च्छान बिन करती है तो पाती है कि नीबू का अचार गायब है चुडेल नीबू का अचार ले गई मुझे तो ठीक नहीं लग रहा कुछ चुडेल को भी पता है कि जिन्देगी का असली मजा तो खटे में ही है राधिका मौसी जड़ से श्रवन को फोन करती है बेटा मुझे समस्या समझ में आ गई है हमेरे एक तांत्री की ज़रूरत है हरे क्या बोल रही हो मा तांत्री की क्या ज़रूरत है आप पूजा पाड़ तो करी रही हो ना आल तू जलाल तू मंतर सारे फाल तू जैसे कुछ मंतर पड़ो चली जाएगी अपने आप चुडल अरे नहीं बेटा कभी चुडल को कम नहीं समझते अरे तुझे बता भी नहीं चलेगा कि कभी वो जल करके काजल की जगा घर की बहु खुद बन जाएगी क्या मा कुछ भी बोल रही हो कहा काजल और कहा चुडल वैसे एक बात बताओ काजल को अगर गाने के लिए बोल दे न तो चुडल काजल की आवाज सुनकर घर तो क्या घरती लोग छोड़ कर चली जाएगी तुम नव पड़े लिखे बच्चे हर चीज को मजाग समझते हो तुम रहने तो मैं खुदी तांत्रिक को बला लेती हूँ अच्छ असल शाम को इमली लेके आना क्या है कि चटनी खाए बहुत दिल हो गए हैं न नहीं मा इमली तांत्रिक से ही मंगवा लो न आठा वगेरे भी उसी से बिजवा लेना देखो मुझे काम करना है श्रवण रात को कही तरह की सबस्यों के साथ मा के कहने पे चटनी के लिए इमली भी ले आया था लेकिन रादिका मौसे के दिमाग में अलग ही फिल्म चल रही थी उन्हें अब सिर्फ शकी नहीं यकीन होने लगा था कि शायद चुडेल ने श्रवण पर अपना जाल बिछा दिया था जिस वज़े से श्रवण उनकी बाद ही नहीं मान रहा था पर कोई नहीं आने वाली रात में रादिका मौसे खुद तयार हो गई चुडेल को पकरने के लिए रुद्राक्ष की माला, तुलसी का पत्ता, हनुवान चालीसा सब हाथ के पास ही था बस चुडेल का इंतिसार था और जैसा रादिका मौसे ने सोचा था वैसा ही हुआ वो चुडेल उस रात भी आई पर वो रादिका मौसे से तेज निकली और रादिका मौसी के उससे पकड़ने के पहले ही वो भाग खड़ी हुई जरूर बहु पैसा आ रहा है उस टुडेल का तभी तो श्रवन के कमरे में गई है और अगली सुबह रादिका मौसी पिछली रात हुए हमले में किन चीजों का नुकसान हुआ उसका हिसाब लगा रही थी उनकी खेमे से एक आम के अचार की शीशी भी गायब हो चुकी थी और वो इमली भी जो कर श्रवन लेकर आया था रादिका मौसी इस बारे में सूची रही थी कि श्रवन जल्दी से रसोडे में आकर दवायों की पोटली ढूंडने लगता है अर बेटा क्या हो गया अब मा वो काजल की तब्यत खराब है बहुत घबराट हो रही है उसे हलाकि श्रवन भूतों में विश्वास नहीं करता था पर अब वो भी डर जाता है और राजी हो जाता है एक तांत्रिक को बुलाने के लिए कुछी घंटों में तांत्रिक आ जाते हैं और रादिका मौसी तांत्रिक जी को सब बता देती है घर संकट घर घर संकट चड़ल कुमारू जोर चकट ओ भाट स्वाहा खट खाके आहां ये क्या मंतर है मेरे खुद के ओरिजनल मंतर है कल राद को ही लिखे है अच्छे लगए तो दाद चाहंगा एक और मंतर सुनो आर्ज किया है अब्रकडब्र दिल्ली बंबई आगरा चंदा मामा सोवरेले सुरन मामुझ जारा ये मंतर है अरे कोई 40 आ वाली सा पड़ो ना वक्त कम है 40 आ नहीं पड़ेंगे बीजा पची सा में काम चलाना पड़ेगा अलक्त में रंजान जाके लंडन मुफ्त का मंजान घिस मेरे लंडन अरे जल्दी करो तांतरिक जी जल्दी करो तांतरिक अपने उल जलूल मंतर पढ़ने लगता है शवण को तांतरिक पे शक होता है वो अपने एक डॉक्टर दोस्त को कॉल करतीता है ताकि कोई अन होनी हो तो इमेजिंसी में चीजे मैनेज हो जाए तांतरीक दूनी रमाता है, जिसकी बज़े से कमरे में काफी धुआ हो जाता है, और जिसकी बज़े से बहु की घबराहट बढ़ जाती है अब भागेगी चुरेल, हाँ बहु खासते हुए धुए से बचने के लिए बहाँ चली जाती है अरे भाग रही है, भाग रही है पीछे-पीछे श्रमन भी जाता है बहु एक सूफे पर बैट जाती है तबी डॉक्टर दोस्त आ जाते हैं और श्रमन को पानी लाने के लिए कहते हैं थोड़े चेकप के बाद डॉक्टर कहते है मेरे हिसाब से जाब का कांग पूरा हो गया है है क्या मतलब अरे कुछ भी नहीं मा कोई चुड़ाल नहीं है खुशकमरी है अब दादी बनने वाली है मगर वो समचार के डब्बे शमन दोनों अचार के डब्बे अपनी मा को दिखाता है जो की उनके बिस्पर के नीचे चुपे हुए थे आपने सही बुला दा मा वो चुड़ाल काजल ही थी जो खट्टा खा रही थी हमें का लीग पता चला पर हमने आपको ये तांतरिक वाला काम करने दिया ताकि आपको भरोसा हो जाए के भूत वगेरा कुछ होता ही नहीं अच्छा अच्छा ये तो बड़ी खुशी की पाथ है पर बेटा मुझे का जाडू तो ला दे क्यों मा ये तांतरिक का भूत उतारती हूँ मैं अब तांतरिक राधा मौसी के डर से घर से भाग निकलता है और राधा मौसी उसके पीशे भाग की है अरो संकट ये घंगोर है तांतरिक मौँ आचोर है